Jai Hind. वक्त की धुंध से लम्हे नहीं टूटा करते, वक्त की धुंध से लम्हे नहीं टूटा करते। लोग कहते हैं कि मेरा सपना टूट गया। दोस्तों, टूटती सिर्फ नींद है, सपने नहीं टूटा करते। नमस्कार, Jai Hind. Army study के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी नौजवानों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ आपका दोस्त बैजू भाई लेकर आया है बहुत ही शानदार मॉडल टेस्ट पेपर, जो कि आपके एग्जाम का धुआं धुआं करने वाला है। ब्रह्मास्त्र मॉडल टेस्ट पेपर होगा, पूरे 50 प्रश्नों का ये टेस्ट पेपर होगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, मैथ और रीजनिंग के मेरे दोस्ती वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बस आपको एग्जाम तक इसी लगन, इसी जुनून, इसी जज्बे के साथ मेरे दोस्त पढ़ाई करना है। आपकी बार मेरे दोस्त फौज की वर्दी पहनना है, चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े। मेरे दोस्ती जितना दम है उतना लगाइए मेरे दोस्ती, आपकी बार कुछ करके आपको दिखाना है। वक्त आ गया है मेरे दोस्ती, अब फौज की वर्दी आपको पहनना है। हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी है। जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी, इसलिए जितना दम है उतना लगाइए मेरे दोस्ती। अभी आपको कोई नहीं जानता होगा, लेकिन सिलेक्शन के बाद ये पूरा हिंदुस्तान आपको जानेगा। तो इसके लिए मेरे दोस्त आपको मेहनत करनी है। और इस मॉडल टेस्ट पेपर के अंदर अगर 40 प्लस का आप सभी नौजवानों ने बिल्कुल अगर सही जवाब दिया तो आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। तो ज्यादा बातें ना करते हुए फाइनली आज के बेहतरीन सेशन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः हिंदुस्तान के सभी कर्म योद्धाओं को मेरा नमस्कार, Jai Hind. जिन्होंने लाइक नहीं किया है, दबा के एक मिनट के अंदर जितने भी हिंदुस्तान के नौजवान हमें सुन पा रहे हैं लाइक कीजिए, और शेयर नहीं किया है तो शेयर कीजिए, ताकि सभी नौजवानों का कंपटीशन का पता चले कि उनकी तैयारी कितनी है और आपकी तैयारी कितनी है। तो फाइनली बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ ही। पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना मेरे दोस्ती, और ओएमआर शीट भी साथ में लेकर बैठना है, इसका विशेषकर आपको ध्यान रखना है। अगर मॉडल टेस्ट पेपर आप ओएमआर शीट में दोगे तो फौज के पेपर में आपको बहुत ही ज्यादा मेरे दोस्ती बेनिफिट मिलेगा। तो फाइनली बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ ही। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है और इसे टेस्ट पेपर में बिल्कुल उसी अकॉर्डिंग मेरे दोस्त क्वेश्चन है वो इंक्लूड किया है, जैसा कि आपके फौज के पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी लेवल से। क्लियर है, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन कहता है भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? असम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, केरल। आप सभी नौजवानों ने बिल्कुल राइट बताया है।
भारत का सबसे छोटा राज्य है गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट कहता है अकबरनामा पुस्तक किसने लिखी? अकबर, अबुल फजल, गुलबदन बेगम, फिरदौसी। ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्ती। अकबरनामा पुस्तक है ये अबुल फजल ने लिखी थी। ऑप्शन इसका बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट कहता है राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार कौन है? Ahmad Lahori, Lord Elgin, Louis Corbusier, Edwin Lutyens. Rashtrapati Bhavan के वास्तुकार कौन है ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। ऑप्शन डी जो नौजवान बता रहे हैं एडविन लुटियंस, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश मेरे दोस्त। नेक्स्ट कहता है आईएनए के संस्थापक कौन है? भगत सिंह, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू। आईएनए के संस्थापक कौन है ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल सुभाष चंद्र बोस जो नौजवान ऑप्शन सी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भारतीय संविधान है ये कब अस्तित्व में आया? 15 अगस्त 1947, 26 जनवरी 1947, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, 26 जनवरी 1950। भारतीय संविधान कब अस्तित्व में आया? कल कम्युनिटी पोस्ट पे भी मेरे दोस्त ये क्वेश्चन डाला गया था। इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950। ऑप्शन डी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट कहता है मेरे दोस्ती मिजोरम की राजधानी क्या है? अभी नोट कर लेना, 28 फरवरी के एग्जाम में राजधानी का क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा और कौन सा आएगा ये भी बता देते हैं। सिक्किम की राजधानी क्या है तो आपको गंगटोक करके आना है और यही क्वेश्चन आएगा, अभी आपको बता देते हैं, छाप लेना। मिजोरम की राजधानी क्या है? शिलोंग, आइजोल, अगरतला, कोहिमा। ये बताइए मेरे दोस्त। बिल्कुल बहुत बढ़िया, मिजोरम की राजधानी है आइजोल, ऑप्शन इसका बी मेरे दोस्ती राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एक नौ पच्चीस पचास इक्यासी में आपको बताना है गलत पद क्या है, ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पचास। कैसे होगा मेरे दोस्ती? देखिए एक का जो वर्ग होता है यह एक होता है, फिर देखिए तीन का वर्ग नौ होता है, तीन के बाद में देखिए पांच का मेरे दोस्ती पच्चीस होता है, तो उसके बाद सात का वर्ग है ये उनपचास होना था, लेकिन यहां पर पचास है। उसके बाद में देखिए मेरे दोस्त नौ का वर्ग है ये इक्यासी है। क्लियर है, दो दो की यहां पर वर्दी है, तो इसका राइट आंसर गलत पद आपको बताना है, तो पचास इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट कहता है उत्तरी ध्रुव पर भारतीय अनुसंधान केंद्र कौन सा है? सियाचिन, दक्षिण गंगोत्री, हिमाद्री, मैत्री। उत्तरी ध्रुव पर भारतीय अनुसंधान केंद्र कौन सा है?
बिल्कुल बहुत बढ़िया ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं हिमाद्री, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त, वाकई में आपकी तैयारी बहुत ही शानदार है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट कहता है सूर्य ग्रहण कब होता है? वर्ष में एक बार, जब चंद्रमा अपनी पूरी अवस्था में है, या फिर जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे, या जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाए। आपको बताना है सूर्य ग्रहण कब होता है। सोच समझ के माइंड लगा के इसका राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जिन्होंने लॉक किया है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे। एक बार और इसको मेरे दोस्त पढ़ना, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे तब होता है सूर्य ग्रहण, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट कहता है धनराज पिल्ले किससे संबंधित है? फुटबॉल, कबड्डी, हॉकी, क्रिकेट। ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। धनराज पिल्ले किस खेल से संबंधित है? क्योंकि खेल और खिलाड़ी है, यहां से आपके एग्जाम में हर बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका राइट आंसर होगा हॉकी। ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं हॉकी, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक जीबी किसके बराबर होता है? एक हजार बाइट, एक हजार चौबीस केबी, दस हजार केबी या इनमें से कोई नहीं। एक जीबी किसके बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ध्यान रखना एक जीबी है ये एक हजार चौबीस एमबी के बराबर होता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट कहता है फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां, अकबर, हुमायूं, इनमें से कोई नहीं। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? बिल्कुल बहुत बढ़िया, अकबर इसका राइट आंसर होगा। अकबर ने मेरे दोस्ती फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट कहता है सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है? ब्लू व्हेल, अजगर, हाथी, जिराफ। ये बताइए। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ब्लू व्हेल, ऑप्शन इसका ए राइट होगा। नेक्स्ट देखिए मेरे दोस्ती, नेक्स्ट बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ब्रेन ड्रेन प्रतिमा पलायन क्या है? एक बीमारी, छात्रों का विदेश गमन, अनुसंधान केंद्र, कंप्यूटर वायरस। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, नोट कर लेना। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। एग्जाम में अगर मेरे दोस्त आपको नहीं आता है क्वेश्चन तो उसे छोड़ देना, उसे में आपका फायदा होगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, छात्रों का विदेश गमन। नोट कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। नेक्स्ट है, एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं?
यहां पर मेरे दोस्त ऑप्शन ए के अंदर आपको लिखना है 746 वाट। क्लियर है? आपको बताना है एक हॉर्स पावर में, एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं। तो आप सभी ने बिल्कुल सही बताया है, ऑप्शन ए राइट होगा 746 वाट। नेक्स्ट कहता है पानी को शुद्धिकरण करने के लिए क्या किया जाता है? विरंजक चूर्ण, लाल दवा, पराबैंगनी किरणें या यह सभी। पानी का शुद्धिकरण करने के लिए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इन सभी का मेरे दोस्ती पानी को शुद्धिकरण में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट कहता है मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? फीमर, ह्यूमरस, स्टेपिज, टीबिया। आप में से बहुत सारे नौजवान होंगे कि सर इस लेवल का फौज के अंदर पेपर आता है या नहीं, तो मेरे दोस्ती आपके रिलेटिव या आपका दोस्ती जो भी वर्तमान में सेना के अंदर कार्यरत है, आप उनको बेझिझक इस वीडियो को शेयर करके पूछ सकते हैं कि भैया इस लेवल से फौज का पेपर आता है या नहीं। हमारे अकॉर्डिंग बिल्कुल इसी अकॉर्डिंग आपका पेपर बनेगा, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। बस आप एग्जाम तक मेरे दोस्त टिके रहिए, सिलेक्शन में दिक्कत नहीं आएगी, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। और हर बार हम एग्जाम के 5 या 10 दिन पहले अपना एक कोर्स आपको देते हैं, पीडीएफ कोर्स आपको देते हैं, जो कि आपके बार आपको एप्लीकेशन में मिलेगा। तो मेरे दोस्तों उसको पढ़ के रट के चले जाना, ससुरा एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। इसका राइट आंसर होगा मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी है ये फीमर है, जो कि जांघ में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए माइका है, खनिज तत्व मिश्रण लोह अयस्क, तो माइका है यह खनिज है, ऑप्शन इसका ए राइट होगा। नेक्स्ट कहता है निम्न में से आंसू गैस कौन सी है? अश्रु गैस आपको बताना है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। अमोनिया, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये बताइए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। ऑप्शन इसका अमोनिया, ऑप्शन ए जो बता रहे अमोनिया, वो बिल्कुल राइट बता रहे। नेक्स्ट कहता है निम्न में से कौन सा स्वास्थ्य के लिए संकट नहीं है, ये आपको बताना है। पेट्रोलियम, कोयला, यूरेनियम, सौर ऊर्जा। स्वास्थ्य के लिए संकट नहीं है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सौर ऊर्जा है, ये स्वास्थ्य के लिए संकट नहीं है, हानिकारक नहीं है। नेक्स्ट है बॉक्साइट किसका अयस्क है? सोडियम, एल्यूमिनियम, लोहा, प्लेटिनम। बॉक्साइट किसका अयस्क है? बिल्कुल एल्यूमिनियम इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अपने क्वेश्चंस को मैच करते चलना है और पूरा सेशन देखने के बाद आपको बताना है, अगर 40 प्लस का आप काट कुट के अगर सही करते हैं 1/4 के नेगेटिव मार्किंग के अकॉर्डिंग, तो आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। जल का सूत्र आपको बताना है, पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? C two O two H two O C O two H two.
तो जल का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है H2O। ऑप्शन इसका बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट कहता है डीडीटी क्या है? अग्निशामक, विस्फोटक, रोगाणुनाशक, कीटनाशक। ये आपको बताना है। बिल्कुल बहुत बढ़िया, कीटनाशक है मेरे दोस्ती डीडीटी। नेक्स्ट कहता है मनुष्य सांस लेते समय कौन सी गैस छोड़ता है? मनुष्य सांस लेते समय कौन सी गैस छोड़ता है? Hydrogen, carbon monoxide, oxygen, carbon dioxide. ये बताइए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी जो नौजवान बता रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। नेक्स्ट कहता है स्वस्थ आंख की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? 25 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, 18 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर। ये बताइए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। और इससे पहले हिंदुस्तान के जितने भी हिंदुस्तान के कर्म योद्धा नौजवान हमें सुन पा रहे हैं, जो बहुत ही जल्द फौजी बनने वाले हैं, सेशन को एक बार बिना कहे दबा के मेरे दोस्त एक सेकंड के अंदर लाइक कर दीजिए जिसने लाइक नहीं किया है, और अगर आपने शेयर नहीं किया है तो दबा के मेरे दोस्त शेयर कीजिए। कल एक नौजवान ने कमेंट किया था कि सर शेयर नहीं करेंगे। मेरे दोस्त कर भला तो हो भला, अगर आप शेयर करोगे किसी नौजवान के पास जो कि कोचिंग्स के अंदर नहीं जा पाता है तो उसका भला होगा और आपको भी मेरे दोस्त उसकी दवाएं लगेगी। इसलिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे दोस्ती दबा के, ये आपको ध्यान रखना है। आप अपनी जगह मेरे दोस्त मेहनत कीजिए, सफलता आपको डेफिनेटली मिलेगी। इसका राइट आंसर होगा 25 सेंटीमीटर होती है न्यूनतम दूरी, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट कहता है किसी रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, लाल, पीला, लाल, बैंगनी। ये आपको बताना है किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्त ऑप्शन डी, बैंगनी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत जनरेटर किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? विद्युत जनरेटर किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? विद्युत को ध्वनि ऊर्जा में, विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में, या यांत्रिक को विद्युत ऊर्जा में, या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा यांत्रिक को विद्युत ऊर्जा में विद्युत जनरेटर परिवर्तित करता है। ऑप्शन इसका सी मेरे दोस्त राइट होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है कौन सा पक्षी पीछे की ओर उड़ सकता है? हमिंग बर्ड, कीवी, डोडो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा हमिंग बर्ड, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है बिजली को किससे मापते हैं? किलोवाट प्रति सेकंड, वाट प्रति सेकंड, वाट घंटा, किलोवाट घंटा। बिजली को किसमें मापते हैं ये बताइए। और पूरा सेशन देखने के बाद टोटल आप कितने क्वेश्चन राइट करते हैं और आपका ट्रेड और आपका एग्जाम कब है? 28 फरवरी या 25 अप्रैल को है, या आपकी अभी रैली नहीं आई है, ये आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। बिजली को किसमें मापते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी किलोवाट घंटा, ऑप्शन इसका डी राइट होगा। नेक्स्ट कहता है ओजोन गैस का फार्मूला क्या है? O two, O three, C O two, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल ओजोन गैस का फार्मूला है ओ थ्री, ऑप्शन इसका बी राइट होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट सी की तरफ। नेक्स्ट पार्ट सी के अंदर मेरे दोस्त 15 क्वेश्चन आपको मैथ के करवाएँगे और 5 क्वेश्चन रीजनिंग के करवाएँगे। बिल्कुल इसी अकॉर्डिंग मेरे दोस्त इस सेशन मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, जो कि आपका एग्जाम 28 फरवरी या 25 अप्रैल को होगा, उसी अकॉर्डिंग मेरे दोस्त इसके अंदर आपको मैथ मिलेगी। अगर मेरे दोस्त इस लेवल से आपको मैथ आती है तो आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। क्वेश्चन कहता है राम ने एक कुर्सी 980 रुपए में खरीदकर 5% हानि पर बेच दी, तो कर तो कुर्सी का विक्रय मूल्य आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, सभी नौजवान ईमानदार से अपने रफ कॉपी के अंदर इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, फिर इसका राइट आंसर आपको बताना है। देखिए मेरे दोस्त आपको यहां पर क्या दे रखा है, 980 रुपए में खरीद कर, खरीदना का अर्थ होता है क्रय मूल्य, 5% हानि पर उसको क्या करता है, बेच देता है। विक्रय मूल्य आपको बताना है, सेलिंग प्राइस आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना विक्रय मूल्य निकालने के लिए हमेशा क्या होता है भैया, क्रय मूल्य इंटू सौ प्लस माइनस जितने भी लाभ या हानि हुई उतना आपको लिखना है, बट्टा आपको 100 लिखना है। क्लियर है? तो क्रय मूल्य आपके पास कितना है, आप कहोगे सर क्रय मूल्य है हमारे पास 980। क्लियर है? 5% की हानि, तो 100 में 5% की हानि कितना होगा भैया, 95, पिचानवे होगा, बट्टा 100 का आपको बाग लगाना है। काट लीजिए, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, 5 से मेरे दोस्त पिचानवे है ये 19 बार कटेगा, 5 से 10 है ये 2 बार कटेगा। क्लियर है? 2 से है ये 98 कटेगा 49 बार, ठीक है, उनपचास बार, उनपचास और मेरे दोस्त 19 का मल्टीपल आपको करना है, तो कितना आएगा भैया, 931 आएगा। ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। कैलकुलेशन मेरे दोस्त आपको ही करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है तीन संख्याओं का औसत है, ये आपको 10 दे रखा है, यदि पहली दो संख्याओं का औसत 11 है तो तीसरी संख्या क्या होगी। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, इस प्रकार का क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए तीन संख्याओं का औसत है, ये आपको 10 दे रखा है, तो कुल कितना होगा भैया, 30 होगा। पहली दो संख्याओं का जो औसत है ये आपको 11 दे रखा है, तो कुल कितना होगा, 22 होगा। आपको तीसरी संख्या बताना है, तो पहली संख्या माइनस दूसरी संख्या बराबर क्या आएगी आपके पास, तीसरी संख्या आएगी। 30 माइनस 22 कितना बचेगा भैया, 28। तो तीसरी संख्या है कितना बचेगा भैया? आठ बचेगा। तो तीसरी संख्या है, ये आपके पास आठ आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट अनुपात समानुपात का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाएगा। आठ अनुपात पच्चीस समानुपात छप्पन अनुपात अक्ष में अक्ष का मान ज्ञात करो। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या करना होगा, मध्य पदों का गुणा बराबर बाह्य पदों का गुणा। तो देखिए आठ अक्ष बराबर पच्चीस इंटू छप्पन, तो अक्ष बराबर कितना होगा, आठ का भाग लगेगा, आठ सात छप्पन, पच्चीस और सात का मल्टीपल कितना होता है भैया, एक सौ पचहत्तर का होता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्ती। नेक्स्ट कहता है राम और श्याम की वर्तमान आयु का अनुपात दो अनुपात तीन दिया है, तीन वर्ष बाद यह अनुपात तीन अनुपात चार होगा, एक ही वर्तमान आयु ज्ञात करें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी नौजवान ईमानदारी से अपनी रफ कॉपी के अंदर सोल्व करेंगे। देखिए मेरे दोस्ती, इसकी ट्रिक होती है बाद वाले अनुपात का अंतर बट्टा वज्र गुणन का अंतर इंटू सौ। नोट कर लेना, यहां पर जगह कम है। तो देखिए पहले यह कहता है राम और श्याम है, यहां पर राम है, यह हो गया श्याम, इनकी आयु का अनुपात आपको दो अनुपात तीन दे रखा है। तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद इनकी आयु का जो अनुपात है यह तीन अनुपात चार हो जाता है। इनको ऐसे आपको मल्टीपल कराना है, तीन तरी नौ, चार, चार दुमा आठ। क्लियर है। अब आपको कौन सी ट्रिक लगाना है, देखिए बाद वाले अनुपात का अंतर, बाद वाले अनुपात है ये तीन और चार का अंतर कितना का है भैया, एक का। बाद वाले अनुपात का अंतर बट्टा वज्र गुणन का अंतर कितना है, एक इंटू आपको समय से मल्टीपल कराना है तीन से, तीन से आपको मल्टीपल कराना है। अब आपको बताना है इसमें एक ही वर्तमान आयु अर्थात राम की आपको बताना है, एक की जगह आपको राम लिखना है। तो राम की कितनी होगी, तीन और दो का मल्टीपल आप करोगे तो छह वर्ष, ऑप्शन इसका ए मेरे दोस्त ही राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है sine zero degree plus sine नब्बे डिग्री बराबर क्या होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है मेरे दोस्ती। साइन जीरो डिग्री का मान होता है जीरो ही, क्लियर है, और साइन नब्बे डिग्री का मान होता है एक। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो नौजवान बता रहे हैं एक, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है किसी संख्या का दो बट्टा तीन का पच्चीस प्रतिशत अगर तीस है तो वह संख्या क्या है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिए किसी संख्या अर्थात अक्ष का दो बट्टा तीन का अर्थ होता है गुणा, पच्चीस प्रतिशत हटाओगे नीचे सौ लगेगा, बराबर ये कहता है कि तीस है। इसको काट लीजिए, पच्चीस सौ का सौ होता है, दो से चार दो बार कटेगा, दो और तीन का मल्टीपल होता है छह का, उस तरफ जाएगा तो ये मल्टीपल का होगा छह तरी अठारह, तो एक सौ अस्सी है वह संख्या एक सौ अस्सी। आप मेरे दोस्त इसको ऑप्शन से भी आप राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है 300 मीटर लंबी रेलगाड़ी जिस गति चा जिसकी गति है 60 किलोमीटर प्रति घंटा एक बिजली के खंभे को कितनी देर में पार कर लेगी? आपको समय बताना है। समय बराबर क्या होता है भैया? आप कहोगे सर दूरी बट्टा चाल होता है समय बराबर। दूरी आपको कितना दे रखा है? 300 मीटर दे रखा है, क्लियर है। चाल आपको 60 किलोमीटर पर आवर दे रखा है, मीटर पर सेकंड में आपको इसको क्या कराना है भैया? मल्टीपल कराना है, तो अठारह बटे पांच से आपको मल्टीपल करना होगा। काट लीजिए, एक जीरो से एक जीरो, छह से अठारह तीन बार कटेगा, पांच से तीस है ये कटेगा छह बार, छह तरी अठारह इसका राइट आंसर आएगा। ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, छाप लेना, डेफिनेटली पूछा जाएगा। एक दर्जन केला का मूल्य सात रुपए नहीं मेरे दोस्त साठ रुपए है, तो पांच किलो का मूल्य आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। सभी नौजवान ईमानदार से सोल्व करेंगे और जिन्होंने लाइक नहीं किया है दबा के एक बार मेरे दोस्त हिंदुस्तान के जितने भी कर्म योद्धा हमें सुन पा रहे हैं सेशन को लाइक कीजिए। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेट मिलता है कि हम अपने नौजवानों को बेहतरीन से बेहतरीन क्लास से नोट्स उपलब्ध करवाएं ताकि आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। मैं आपसे कहूंगा बताएं मेरे दोस्त एक दर्जन में कितने केले होते हैं? आप कहोगे सर बारह होते हैं। बारह किलो का मूल्य है साठ रुपए, एक केले का कितना होगा? साठ बट्टे बारह इंटू पांच का आपको बताना है, पांच से इसको मल्टीपल करवाइए, बारह पांचे होता है साठ, पांच और पांच का गुणा होता है पच्चीस, तो ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट कहता है यदि ए और बी किसी काम को छह दिन में करते हैं, ए उसी काम को अकेले दस दिन में करता है, तो शाम है तो सॉरी तो बी है, यहां पर बी लिखना, तो बी उस काम को अकेले कितने दिनों में समाप्त करेगा? इसकी जो ट्रिक है वो है A B A minus B. अगर दोनों मिलकर कहे तो आपको यहां पर प्लस करना है, यहां पर कहा है कि बी अकेला कितने दिनों में करेगा तो आपको माइनस करना है। दस इंटू छह बट्टा आपको अकेले के लिए कहा है तो दस माइनस छह बराबर चार बचता है, चार का भाग लगाइए, चार है ये दो से दो बार कटेगा, छह तीन बार कटेगा, दो से दस पांच बार कटेगा और पांच और तीन का मल्टीपल होता है पंद्रह। तो ऑप्शन इसका डी मेरे दोस्त राइट होगा। इस प्रकार का क्वेश्चन नोट कर लेना, एक सौ एक प्रतिशत आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, बस संख्या चेंज होगी, तरीका मेरे दोस्त यही रहेगा। नेक्स्ट है कोई राशि 20 वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, साधारण ब्याज की दर बताना है।
इतनी शानदार आपको ट्रिक बताएंगे मेरे दोस्त, पेन उठाने की भी आपको जरूरत नहीं है। अगर साधारण ब्याज की दर से आपको पूछा जाता है तो आपको क्या करना है, जितना ही गुनी आपको दे रखा है एक कम करना है, दो जीरो लगाना है और यहां पर आपको जितना ही समय दर वगैरह जो भी दे रखा है उसका भाग लगाना है, आपका आंसर चुटकियों में आ जाएगा। देखिए तीन में से एक कम करोगे कितना बचेगा भैया, दो बचेगा। फिर आपको दो जीरो लगाना है, फिर यहां पर आपको जो समय दे रखा है उसका भाग लगाइए, एक जीरो एक जीरो, बीस के अंदर दो का भाग जाता है दस बार, तो ऑप्शन इसका बी मेरे दोस्ती राइट होगा। आप इसकी ट्रिक है वो लिख सकते हैं एन माइनस वन बट्टा मेरे दोस्त टी इंटू सौ, ये आप इसकी ट्रिक लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है किस राशि का पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज है, ये एक सौ चौसठ रुपए होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हम आप सभी नौजवानों को एच डब्ल्यू के लिए प्रोवाइड कराएंगे। आप इसको ऑप्शन से भी मेरे दोस्त कर सकते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताना है और अपना ट्रेड बताना है और आपकी कब भर्ती है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कहता है एक वर्ग का विकर्ण है, ये मेरे दोस्ती छह मीटर लंबा है, छह मीटर लंबा है, छह मीटर लंबा है, इसका क्षेत्रफल आपको बताना है। एक वर्ग का विकर्ण छह मीटर लंबा है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा? तो देखिए इसके क्षेत्रफल का वर्ग के विकर्ण का क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बट्टा दो इंटू मेरे दोस्ती विकर्ण का स्क्वायर। क्या होता है भैया? एक बट्टा दो इंटू विकर्ण का स्क्वायर होता है। एक बट्टा दो इंटू छह का स्क्वायर होता है छत्तीस, छत्तीस है ये दो से कटेगा अट्ठारह बार, तो अट्ठारह वर्ग मीटर ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है, घन की भुजा क्या होगी? ये आपको बताना है। सात सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको दे रखा है चौवन सेंटीमीटर, आपको भुजा बताना है। मैं आपसे कहूंगा बताइए मेरे दोस्त घन के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? आप कहोगे सर छह भुजा स्क्वायर होता है, छह भुजा स्क्वायर होता है। छह भुजा स्क्वायर बराबर आपको कितना दे रखा है मेरे दोस्ती? छह भुजा स्क्वायर बराबर आपको चौवन दे रखा है। भुजा स्क्वायर बता क्या होगा? चौवन बटे छह, नौ आएगा। ए स्क्वायर बराबर मेरे दोस्त नौ होगा, स्क्वायर हटेगा, रूट लगेगा, तो नौ रूट के अंदर किसकी वैल्यू होती है? तीन की होती है, तीन सेंटीमीटर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट कहता है 80 डिग्री का संपूरक कोण कितना है? ये आपको बताना है 80 डिग्री का संपूरक कोण कितना है। मेरे दोस्ती संपूरक कोण होता है ये 180 डिग्री का होता है। आपको 80 डिग्री का बताना है, 80 माइनस करो तो मेरे दोस्ती 100 डिग्री इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। कहता है पांच हजार रुपए पर आठ प्रतिशत की दर से दो साल का साधारण ब्याज क्या होगा? साधारण ब्याज या चक्रवर्ती ब्याज, इनसे संबंधित आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। साधारण ब्याज का फार्मूला होता है मूलधन इंटू दर इंटू समय बट्टा सौ होता है। मूलधन आपको पांच हजार दे रखा है मेरे दोस्ती, दर है ये आपको आठ प्रतिशत दे रखा है, समय आपको दो वर्ष दे रखा है, बट्टा सौ से आपको मल्टीपल कराना है, दो बिंदी से दो बिंदी कटेगा, आठ दूनी सोलह और सोलह पांच अस्सी, आठ सौ इसका आपके पास साधारण ब्याज आएगा। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। अब मेरे दोस्तों हम आपको पांच क्वेश्चन है ये रीजनिंग के कराएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इसी अकॉर्डिंग आपके एग्जाम में रीजनिंग पूछी जाएगी। तो देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, सिपाही का संबंध सेना से है, उसी प्रकार जैसे शीशे का संबंध है ये किससे होगा, ये आपको बताना है। शिक्षा, शिक्षक, छात्र, कक्षा। सिपाही का संबंध है मेरे दोस्त सेना से, आपको बताना है शीशे का संबंध है ये किससे है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, कक्षा। ध्यान रखना, जिस प्रकार मेरे दोस्ती सेना के अंदर है ये अनेक क्या होते हैं, सिपाही होते हैं, उसी प्रकार कक्षा के अंदर क्या होंगे भैया, अनेक शीशे होंगे। ऑप्शन इसका डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है राधिका अपने मकान से दक्षिण की ओर 50 मीटर चलकर बाईं ओर घूमती है और 20 किलोमीटर चलती है, बाद में उत्तर की ओर घूमकर 30 किलोमीटर चलती है, 30 मीटर चलती है सॉरी, और उसके बाद चलकर अपने घर जाती है। अब वह किस दिशा में चल रही है ये आपको बताना है। तो देखिए राधिका है ये अपने मकान से दक्षिण की ओर कितनी जाती है भैया, 50 मीटर जाती है। क्लियर है। उसके बाद देखिए यह बाईं ओर घूमती है और 20 मीटर चलती है। मेरे दोस्ती बाएं दाएं का अगर आपको पता है तो क्वेश्चन आपका कभी मेरे दोस्ती गलत नहीं होगा। आगे कहता है बाद में उत्तर की ओर घूमकर 30 किलोमीटर चलती है, उत्तर की ओर कितनी भैया, 30 किलोमीटर चलती है, और उसके बाद चलकर अपने घर जाती है। अब वह किस दिशा में जा रही है, तो ये दिशा कौन सी है भैया, ये दिशा है उत्तर पश्चिम। ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट कहता है, यदि किसी कूट भाषा में एस पी ए आर के को T Q B S L लिखा जाता है तो एफ एल ए एम ई का कूट क्या होगा? इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा मेरे दोस्त। ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है और ऐसा इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ये पर्सन के अंदर ही होगा। आप देखिए यहां पर एक एक की वृद्धि हो रही है। अगर आपको पता है कि एस पी ए आर के कितने कितने नंबर पे आता है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर नहीं पता है तो आप देखिए एस के बाद में क्या आता है, टी आता है, पी के बाद में क्यू आता है, ए के बाद में बी आता है, आर के बाद में एस आता है और के के बाद में एल आता है। क्लियर है? तो एक एक की यहां पर वृद्धि हो रही है। तो देखिए एफ के बाद में क्या आएगा भैया, ए की वृद्धि करोगे जी आएगा, एल के बाद में एम आएगा, ए के बाद में बी आएगा, एम के बाद में एन आएगा और ई के बाद में एफ आएगा। तो G M B N F इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। जो नौजवान बता रहे हैं G M B N F वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं मेरे दोस्त। कोडिंग डिकोडिंग का 101% आपके एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है, यदि आसमान तारा हो, तारा बादल हो, बादल धरती हो, धरती वृक्ष हो और वृक्ष पुस्तक हो, तो बताइए कि पक्षी कहां उड़ेंगे? बादल में, आसमान में, तारों में, या इनमें से कोई नहीं। तो मेरे दोस्त इसमें बहुत सारे लड़के हैं वो कंफ्यूज होते हैं और वो जल्दीबाजी में जल्दीबाजी में राइट करते हैं कि पक्षी है वो आसमान में उड़ेंगे, ऑप्शन बी वो राइट करके आते हैं और ये गलत हो जाता है उनका क्वेश्चन। तो ध्यान रखना, पक्षी आसमान में उड़ते हैं लेकिन पर्सन में क्या कहा है, आसमान को इसने तारा कहा है, तो ऑप्शन इसका सी राइट होगा मेरे दोस्ती। ये आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट कहता है 80 लड़कों, यहां पर 80 लिखना, 80 लड़कों की कक्षा में एक लड़के की योग्यता का श्रेणी में ऊपर से है तैंतालीसवां स्थान, उसका आपको नीचे से स्थान बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ध्यान रखना मेरे दोस्त, नोट कर लेना। अगर आपको नीचे से स्थान पूछा जाता है तो आपको क्या करना है, दोनों को घटा के और प्लस आपको एक करना है। क्लियर है? तो देखिए भैया 80 माइनस तैंतालीस प्लस आपको एक करना है। 80 माइनस तैंतालीस करोगे कितना बचेगा, 37 बचेगा, तो एक प्लस करोगे तो 38 इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। अब सभी नौजवान बताएंगे आप मेरे दोस्त इन 50 में से कितने क्वेश्चन राइट करते हैं। अगर 40 प्लस आप काट कूट के अगर सही करते हैं तो आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। मैं उम्मीद करता हूं आज की क्लास आप सभी नौजवानों को बहुत ही अच्छी लगी होगी, तो इसे दबा के लाइक कीजिए और हिंदुस्तान के तमाम नौजवानों के पास इस क्लास को आप शेयर कीजिए। सभी नौजवान जाते जाते भारत माता का जयकारा लगाएंगे, एक साथ बोलेंगे भारत माता की जय। तो मिलते हैं कल आपको बेहतरीन क्लास के साथ। Jai Hind, वंदे मातरम, इनकलाब जिंदाबाद।